नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक लाइव ट्रेड करके दिखाने वाला हूँ और ये ट्रेड हम लोग Nifty में ही लेंगे। आज तो थर्सडे है, expiry day. तो expiry day में मैं तो हमेशा ट्रेड करता ही हूँ किसी ना किसी तरफ। तो आज मैं Nifty में ट्रेड लूँगा, तो कैसे ये ट्रेड मैं लूँगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको Nifty का डेली चार्ट देखना है। Nifty तो अप ट्रेंड में ही है, लेकिन आज अचानक से ये गैप डाउन ओपन हुआ था, बहुत ज़्यादा ही गैप डाउन ओपन हुआ था, इतना तो उम्मीद नहीं था। वैसे तो as per open interest gap up open ही होना चाहिए था, लेकिन गैप डाउन ओपन हुआ। कोई बात नहीं, और ग्लोबल मार्केट भी ठीक ठाक ही है। लेकिन फाइव मिनट का चार्ट में देखो, अभी तो नाइन फोर्टी होने को है। ये जो थ्री हंड्रेड लेवल है ये रेस्पेक्ट कर रहा है। और मैं आपको option chain भी दिखाऊंगा। option chain में ये बहुत बढ़िया एक support है, तो इसमें अभी आप एक लॉन्ग एंट्री बना सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको ओपन इंटरेस्ट देखना है। तो ये ओपन इंटरेस्ट है Nifty का। यहाँ पर देखो, यहाँ पर जैसे इन द मनी जो put option है, यहाँ पर तो अनवाइंडिंग हुआ है, मतलब शॉर्ट कवरिंग हुआ है, ठीक है। लेकिन कॉल साइड में राइटिंग ही हुआ है। लेकिन मेरे हिसाब से ग्लोबल मार्केट जो है वो इतना नेगेटिव नहीं है। और ये 300 जो लेवल है ना, ये देखो यहाँ पर अभी तक हाईएस्ट हुआ ही है 52,746। तो यहाँ पर एक बहुत बढ़िया support लेने की उम्मीद है। तो मैं तो हमेशा शॉर्ट ही करता हूँ, तो मैं ये 300 पुट इसको मैं शॉर्ट करूँगा कलेक्टिंग premium 26 रुपीज़, ठीक है। तो आप चाहो तो कॉल भी बाई कर सकते हो, लेकिन expiry day में कॉल बाई करना थोड़ा रिस्की पड़ जाता है। तो मैं ये ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ से शॉर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और ये तो अभी फ़िलहाल थ्री थर्टी के आसपास ही है Nifty, eleven thousand three thirty. तो मैं आपको बीच बीच में अपडेट देता रहूँगा और इसका स्टॉप लॉस मैं स्ट्रिक्टली फॉलो करूँगा, ठीक है, क्योंकि आज expiry day है ना, मार्केट वॉलेटाइल भी रह सकता है। तो अभी तो ये फ़िलहाल ऊपर ही जा रहा है, तो ये तो ऊपर ही जाना चाहिए। मतलब हमें क्या, हम लोग शॉर्ट किया तो मतलब 300 का ऊपर अगर ये क्लोजिंग देता है तो हम लोग प्रॉफिट में ही रहेंगे, है कि नहीं। ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ जो कलेक्ट किया वो पूरा का पूरा मिल जाएगा, ठीक है। और मैं पोजिशनल का हिसाब से expiry शुरू होने से शुरुआत में ही मैं 400 में एक कॉल शॉर्ट करके रखा, तो आज मैं वो तो निकलूँगा अभी थोड़ी देर बाद, लेकिन आज मुझे नहीं लग रहा है कि ये 400 के ऊपर जाएगा। तो 300 टू 400 का बीच में ही एक्सपायर होना चाहिए।
तो देखते हैं, मैं बीच बीच में आप लोग को अपडेट देता रहूँगा और मैं इसका अपडेट फेसबुक में हमेशा देता रहता हूँ। हम लोग का जो पेज है Updex, तो यहाँ पर मैं डेली Nifty का ट्रेडिंग रेंज दे देता हूँ और मोस्ट ऑफ द टाइम सही रहता है, लेकिन कभी-कभार गलत भी बैठता है, क्योंकि मार्केट में आप हमेशा सही नहीं हो सकते हैं कि नहीं। तो ये मेरा कोशिश है कि मैं जितना हो सके उतना सही इन्फॉर्मेशन दूँ। आज जैसे मैं ये Nifty का जो ट्रेंड है वो दिया, bearish ट्रेंड ही दिया, लेकिन 250 टू 400 का बीच में एक्सपायर हो जाना चाहिए। और यहाँ पर मैं Nifty का जो स्टॉप लॉस रखूँगा वो 250 ही रखूँगा। 250 का नीचे जाने से ये फिर और बहुत नीचे जा सकता है, तो स्टॉप लॉस आपको हमेशा मेंटेन करनी है, ठीक है। तो 250 होने से कितना लगभग डबल हो जाएगा आपका जितना premium कलेक्ट किया। तो ऑप्शन राइटिंग में ऐसा होता है, जो रिस्क रिवार्ड है वो वन इस टू वन या टू इस टू वन भी रख सकते हो, क्योंकि आप मोस्ट ऑफ द टाइम सही रहते हो, है कि नहीं। तो हमें सिर्फ 300 का ऊपर क्लोजिंग चाहिए, तो वो तो हो जाना चाहिए। एनीवे मैं आपको बीच बीच में अपडेट देता रहूँगा। तो यहाँ पर मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ। दोस्तों वेलकम बैक। अभी एक बार पोजीशन देख लेते हैं हम लोग का पोजीशंस का क्या हाल है। हम लोग तो 300 पुट शॉर्ट किया था, तो अभी तक ये 300 का ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अभी ये वाला जो कैंडल है ये बहुत बड़ा bullish कैंडल बनाया, अभी से ये ऊपर जाने की चांसेस है। तो एक बार option chain भी देख लेते हैं। option chain में यहाँ पर आपको क्विकली रिफ्रेश कर देता हूँ। हम लोग पुट शॉर्ट किया था 26 रुपीज़ से, अभी देखते हैं कितना हुआ। 300 का जो पुट है वो 13.95, 14 के आसपास। तो हम लोग अभी 12 रुपये का प्रॉफिट में है। यहाँ पर हम लोग ऑलरेडी 50% का प्रॉफिट मिल गया है कि नहीं। और expiry वाला दिन मैं हमेशा, स्पेशली expiry वाला दिन मैं हमेशा शॉर्ट करने का ही सलाह देता हूँ। यहाँ पर आप चाहो तो कॉल भी बाई कर सकते थे, लेकिन क्योंकि आज expiry है इसीलिए मैं बाई का सलाह नहीं दूंगा। मगर हाँ, ये लेवल जो 300 लेवल है, जो कि बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग support लेवल है, ये लेवल अगर ब्रेक होता और नीचे की तरफ थोड़ी देर सस्टेन होता तो फिर मैं यहाँ पर आपको पुट बाई करने का सलाह देता। तो यहाँ पर जैसे ये यहाँ से 300 लेवल से बाउंस किया ना ऊपर की तरफ, इसलिए मैं आपको कॉल बाई करने का सलाह नहीं दिया, क्योंकि यहाँ पर एक support लिया लेके ये ऊपर की तरफ चला गया, तो फिर ये जो बाउंस बैक है ये बाउंस बैक थोड़ा बहुत लैकलस्टर भी हो सकता है, क्योंकि आज expiry है। तो expiry में कभी-कभी बहुत ही एक रेंज बाउंड टेरिटरी में ट्रेड करते हैं और कभी-कभी फिर बहुत ही वॉलेटाइल हो जाता है। तो इसीलिए better to trade a safe game है कि नहीं। आप 300 पुट को शॉर्ट करो और यहाँ पर आराम से जो expiry का मज़ा है वो ले सकते हो। और मुझे तो नहीं लगता कि ये 300 का नीचे आएगा। तो let's see, अभी तक तो हम लोग का 50% प्रॉफिट मिल ही गया, एक घंटे में ही 50% प्रॉफिट मिला है। तो वही तो expiry day का मज़ा है, है ना। तो एनीवे दोस्तों, यहाँ पर मैं आपसे अनुरोध करूँगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में एक घंटी भी दबाना मत भूलिएगा, ताकि जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करें तब फिर आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए यहाँ पर मैं फिर से वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर देता हूँ। ये जैसे ऊपर गया, अभी ये थोड़ा कंसोलिडेट कर रहा है, तो देखते हैं, हम लोग उम्मीद करेंगे कि मार्केट 300 का ऊपर ही एक्सपायर हो जाए। Let's see what happen. Welcome back. अभी साढ़े ग्यारह बज चुका है। अभी मैं एक काम करता हूँ, ये फाइव मिनट चार्ट है तो ये फिफ्टीन मिनट चार्ट ले लेते हैं। और अभी करंट मार्केट प्राइस उसी लेवल पर है 341, तो होपफुली 300 का ऊपर ही क्लोजिंग देना चाहिए। और मुझे तो लगता है 400 लेवल एक बार टेस्ट करेगा, 380 टू 400 की लेवल टेस्ट करना चाहिए। तो अभी देखते हैं हम लोग का premium कितना डीके हो गया। इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। तो हम लोग ये पुट शॉर्ट किया था ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ से, है कि नहीं, 300 पुट। तो अभी उसी लेवल पर ही है 13.6। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा अपडेट देना था आप लोग को, इसलिए मैं फिर से अपडेट दिया। तो अभी मैं नेक्स्ट अपडेट जो है वो मैं सेकंड हाफ को ही दूंगा। अगर अचानक कोई सडन मूवमेंट आया ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, तब मैं फिर से आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो let's see. Okay, welcome back. यहाँ पर देखो ये, ये वाली कैंडल में एक सडन डाउनवर्ड मूवमेंट दिखाया, तो यहाँ पर ये नीचे आके फिर ये ऊपर जा रही है। अभी कितना टाइम हुआ, 12:45। तो ये जो 300 लेवल है ना, इसको टेस्ट किया, तो इसीलिए जो हम लोग का स्टॉप लॉस है ना वो थोड़ा बड़ा रखना है। expiry के दिन हम लोग डबल पर रखा है ना, 26 में हम लोग इसमें शॉर्ट किए थे तो उसका डबल होगा स्टॉप लॉस, मतलब 52। तो 52 पर लगा दिया। तो हम लोग का स्टॉप लॉस एक बार देख लेते हैं, स्टॉप लॉस हिट हुआ है कि नहीं, option chain में देखना पड़ेगा। तो एक बार हम लोग का स्टॉप लॉस देख लेते हैं। 300 का जो पुट है वो अभी 25 पर चल रही है, तो हम लोग का स्टॉप लॉस तो अभी भी बहुत दूर ही है। तो expiry वाला दिन ना थोड़ा मार्केट वॉलेटाइल रहता है, तो बेहतर आप स्टॉप लॉस को थोड़ा दूर ही रखो। और यहाँ पर अगर आप option chain को देखोगे तो जो हाईएस्ट पुट ओ आई है वो 200 पर शिफ्ट हो गया। यहाँ पर देखो ये 54 लैक्स की ओ आई है 200 के लेवल पर, पहले 300 के लेवल पर था, है कि नहीं।
तो इतना ये तेज़ी से गिरा ना, इसीलिए शायद कुछ लोग डर गया, इसलिए अपना पोजीशन से निकल गया। तो कोई बात नहीं, जब तक Nifty 300 के ऊपर है तो हम लोग सेफ है। और यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ये लेवल जब भी ब्रेक होगा, मतलब ये जो डे लो है ना अब तक का, इस कैंडल का लो, ये 11292 है और फर्स्ट कैंडल का लो था 294। तो ये लगभग सेम लेवल ही है। ये लेवल जो था डे लो ना, इसको एक बार टेस्ट किया, इसको अगर ये वापस से टेस्ट करता है और ब्रेक करता है तो फिर ये बहुत नीचे जा सकता है, अराउंड 50-60 पॉइंट्स तो आराम से जाना चाहिए। तो हमें अभी स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। मतलब अभी जो हम लोग का स्टॉप लॉस था ना फिफ्टी टू पर, हम लोग इसको मॉडिफाई करके डे लो पर लगा सकते हैं, लेकिन देखते हैं हम लोग शॉर्ट किया है, इतना जल्दी से स्टॉप लॉस को मॉडिफाई नहीं करेंगे। हम लोग अभी स्क्रीन के सामने बैठे हैं, है कि नहीं? तो जब भी ये लो ब्रेक होगा तब फिर हम लोग एग्जिट कर जाएंगे। थोड़ा नुकसान हो सकता है लेकिन बेटर टू एग्जिट, क्योंकि ये लेवल दो बार अब तक टेस्ट कर चुका है। ये 90 वाला लेवल हम लोग को क्लोजली अभी वॉच करते रहना है। तो एनीवे अभी तो फिलहाल 310 11 की लेवल पर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर मैं फिर से वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर देता हूँ, ठीक है। ओके दोस्तों, welcome back. अभी एक बज चुका है, ये कैंडल भी क्लोज हो चुका है और ये देखो 300 के लेवल जो है इसको टेस्ट किया और बाउंस करके ऊपर की तरफ जा रहा है। तो उम्मीद करते हैं और ये फिर से नीचे नहीं आएगा। तो हम लोग अभी तक सेफ है। एक बार हम लोग का premium भी देख लेते हैं कितना हुआ। अभी जो 300 का पुट शॉर्ट किया वो अभी ट्वेंटी रुपीज़ पहुंच गया। तो हम लोग का स्टॉप लॉस भी हिट नहीं हुआ और हम लोग अभी प्रॉफिट में आ चुका है और होपफुली हम लोग प्रॉफिट में ही रहेंगे ये जब तक ब्रेक नहीं होगा 300 लेवल। और आशा करते हैं ये लेवल तो ब्रेक नहीं होना चाहिए, दो बार टेस्ट किया तो फिर भी हमें कॉशियस तो रहना ही है। तो चलिए फिर मैं बाद में आपको फिर से अपडेट दे देता हूँ। नमस्कार दोस्तों, welcome back. अभी तीन बज चुका है, ये कैंडल भी क्लोज हो चुका है, अभी हम लोग निकल जाएंगे। अभी करंट Nifty का प्राइस कितना चल रहा है देखो, eleven three thirty one. Interestingly देखो ये, ये जो लेवल है लो है, एक बार ये तो सुबह को ही लो बनाया, दोपहर को एक बार टेस्ट किया, उसके बाद फिर से ये, ये लेवल टेस्ट किया। ये अगर लो देखो तो कितना लो बनाया, ये 11289 मतलब 90। तो ये एकदम क्रूशियल लेवल था। यहाँ पर जब ये टेस्ट किया इस लेवल पर तो ये टेस्ट करके तुरंत ही फिर मुड़ गया। तो हम लोग यहाँ से इसलिए एग्जिट नहीं किया।
और ऊपर से हम लोग स्टॉप लॉस तो लगा के रखा ही था फिफ्टी टू रुपीज़ पर, है कि नहीं? जितने में हम लोग शॉर्ट किए थे उसका डबल, मतलब ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ हम लोग कलेक्ट किया था और उसका डबल फिफ्टी टू पर स्टॉप लॉस लगाया, जो कि one is to one risk reward होता है। तो अभी हम लोग यहाँ पर निकल जाएंगे। तो एक बार हम लोग premium भी देख लेते हैं कितना हो चुका है अभी premium. थ्री हंड्रेड का पुट अभी वन पॉइंट सेवन फाइव, तो यहाँ पर मान लो दो रुपये, यहाँ पर हम लोग निकल जाते हैं, ठीक है। और अभी तो expiry है, कुछ देर बाद एक्सपायर हो जाएगी। थ्री फिफ्टीन से पहले ही आपको स्क्वायर अप कर लेना चाहिए। तो एनीवे ये अच्छा ही ट्रेड था आज। अगर आप देखो तो ये जो ट्रेड था ना, इसमें हम लोग कॉन्ट्रा ट्रेड लिया। मार्केट इतना ज़्यादा गैप डाउन ओपन हुआ, लगभग एक परसेंट का आसपास गैप डाउन ओपन हुआ। यहाँ से फिर ये जब ऊपर गया तब हम लोग इसमें ट्रेड लिया। और ये ट्रेड हम लोग क्यों कॉन्ट्रा ट्रेड लिया, क्योंकि ग्लोबल जो मार्केट था ना वो इतना नेगेटिव नहीं था, और ऐसे ही तो Nifty का ट्रेंड थोड़ा बहुत अप ट्रेंड ही है, तो इसलिए हम लोग इसमें कॉन्ट्रा ट्रेड लिया। और कॉन्ट्रा ट्रेड में आपको हमेशा याद रखनी है, स्टॉप लॉस को आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। और ऊपर से expiry दिन भी है, तो expiry में आपको स्टॉप लॉस बहुत स्ट्रिक्ट रखना है। तो एनीवे ये अच्छा ट्रेड ही था। सो विद इन अ डे हम लोग कितना premium कलेक्ट किया, एक सेकंड में आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। ट्वेंटी सिक्स में हम लोग शॉर्ट किया था, दो रुपये में हम लोग स्क्वायर ऑफ किया ट्वेंटी फोर, तो इंटू सेवेंटी फाइव देखो कितना होता है, एटीन हंड्रेड। सो एटीन हंड्रेड बहुत बढ़िया अमाउंट है। और ये इंटरडे ट्रेड है ना, और यहाँ पर अगर आपने टेन लॉट्स में ट्रेड किया होते तो इसमें आपको एटीन थाउजेंड मुनाफा मिल जाता। तो इंटरडे में ये बहुत बढ़िया अमाउंट है। तो expiry day में आपको ऐसे ही ट्रेड लेना है, आपको option chain देखना है, ग्लोबल मार्केट का भी ध्यान रखना है और ऊपर से आपको स्क्रीन में बैठे रहना पड़ता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। Thank you, thanks for watching, take care.